स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और आज हम लेकर के आए हैं class12 English का नेक्स्ट चैप्टर जो कि है I have a dream. यह एक स्पीच है। पहले तो ये बात क्लियर हो गई कि I have a dream नाम का एक चैप्टर है जिसको हिंदी में कहते हैं मेरा एक सपना। यह एक स्पीच है, बोले तो यह एक भाषण है। अगर ऑब्जेक्टिव में आता है तो छोड़ना नहीं है। अगर बोल दे कि I have a dream नाम का जो एक चैप्टर है यह एक स्पीच है या स्टोरी है, तो आपको बोलना है कि यह एक स्पीच है। बातें क्लियर। अब बात करते हैं कि इसके राइटर कौन है। तो देखिए इसके राइटर हैं Dr_Martin Luther King Jr. देखिए ये एक ऐसा शख्स है ना जिनकी शख्सियत की पहचान उनकी कर्मों से की जाएगी। ये स्पीच दिए है ना, तो इस स्पीच से ही मालूम चल जाएगा कि ये लोगों के लिए क्या-क्या बोले हैं, लोगों के बीच हो रहे अन्यायों के बीच इन्होंने कौन सी स्पीच दिया है, कौन सी बातें बोला है। बिना देर के हम लोग आगे बढ़ें और समझें कि इनकी जन्म कब हुई। तो देखिए Dr_Martin Luther King Jr. का जन्म 15 जनवरी 1929 को हुई, ठीक है ना। अब इनकी मृत्यु, तो देखिए इनकी मृत्यु खुद से नहीं हुई, इनको मरवाया गया, यानी किसी हत्यारे के द्वारा मरवाया गया, तो इसलिए लिखा जाता है एसिनेटेड ऑन, यानी कि इनकी हत्या कराई गई 4 अप्रैल 1968 को। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। अब देखिए थोड़ा सा इनके बारे में और कुछ समझ लेते हैं। ये एक मतलब देखिए चूंकि ये Dr_Martin Luther King एक वक्ता है, ये एक राइटर है, तो हम यहाँ पर ही को हटा दिए हैं, मतलब समझिए तो he was an American pastor, यह एक अमेरिका के मतलब यह एक अमेरिकन पादरी थे। एजिटेटर बोले तो यह एक आंदोलनकारी भी थे। A prominent leader of the American African civil rights struggle, a prominent leader मतलब एक मुख्य नेता थे, ठीक है ना, ऑफ द अमेरिकन अफ्रीकन मतलब अमेरिका अमेरिकी अफ्रीकी के एक मुख्य नेता थे। सिविल राइट्स स्ट्रगल मतलब मतलब कि नागरिक अधिकार के संघर्ष में, ठीक है। अब यहाँ पर फिर से समझिए, a prominent leader of the American African civil rights struggle, नाग देखिए अमेरिकी अफ्रीकी नागरिक अधिकार के संघर्ष के ये प्रमुख नेता भी थे। आगे एन अमेरिकन क्रिश्चियन मिनिस्टर, ठीक है ना, ये एक अमेरिका के क्रिश्चियन मिनिस्टर भी थे। आल्सो कॉल्ड अमेरिका's गांधी। अब देखिए इनको अमेरिका का गांधी भी कहा जाता था। क्यों? क्योंकि हमारे देश में गांधी जी मतलब हो रहे अन्यायों के बीच खड़े होकर के अन्यायों का सॉल्यूशन निकाल देते हैं। उसी तरीके से ये क्या है, बिल्कुल गांधी जी की तरह थे, मतलब अहिंसक आंदोलन भी करते थे अपने देश के लिए, ठीक है ना। मतलब ऐसा नहीं है कि किसी से मार झगड़ा करके या किसी से ज़बरदस्ती लेने की बात नहीं होती थी इनके अंदर। ये प्यार से सबको समझा करके, लोगों को इकट्ठा करके, ठीक है ना, एक अहिंसक आंदोलन शुरू करके, ठीक है ना, और वो क्या करते थे, अपनी मांग को पूरा करते थे। इसलिए इनको क्या कहा जाता है, इनको अमेरिका के अंदर अमेरिका का गांधी भी इनको कहा गया। अब चलिए थोड़ा सा और समझते हैं आगे।
अब देखिए इनको कुछ अवार्ड भी मिला, नोबेल पीस प्राइज मिला, ठीक है ना, कांग्रेशनल गोल्ड मेडल भी मिला, यानी कि इस लेखक को, ठीक है ना, नोबेल पीस प्राइज और कांग्रेशनल गोल्ड मेडल भी मिला है। कुछ किताबें भी हैं इनके, स्टैंड टू लव, जो उन्नीस सौ तिरपन में ये स्टैंड टू लव नामक किताब जो है ना इन्होंने छपवाई थी। Stride toward freedom the Montgomery story, ये उन्नीस सौ अंठावन में आया था। वाई वी कांट वेट, ठीक है ना, ये उन्नीस सौ चौंसठ में आया। इनकी और भी किताबें आई, where do we go from here, chaos और कम्युनिटी, ये उन्नीस सौ अड़सठ में आया। और अंततः इन्होंने एट लास्ट इन्होंने एक स्पीच दिया ihaveadream, जिसके ये लेखक हैं, जिसके ये रचनाकार हैं। तो यहाँ तक समझ में आ गया। अब चलिए इनके दिए गए स्पीच के प्रत्येक पैराग्राफ को वन बाई वन करके हिंदी में करके समझते हैं। तो बिना देर किए चलिए।
When fire, wind and water comes in its wings, I don't know how many people get destroyed by it. In the same way, any such platform which makes a strong preparation for all the subject, it forces you to become a top in the locality. Hence, to get most notification regarding videos, subscribe this channel और ज्ञापन को बनाए Gyapan Academy.
So finally ihaveadream नाम का जो चैप्टर है उसका पैराग्राफ यहाँ से शुरू हो रहा है। तो आपके दिमाग में ये बात चल रहा होगा कि जो ihaveadream नाम का जो चैप्टर है उसमें बहुत सारे पैराग्राफ दिए गए हैं और ये जो है पैराग्राफ उससे मैच नहीं कर रहा है, और मैच भी कर रहा है तो थोड़ा बहुत मैच कर रहा है। जी हाँ बिल्कुल, ये बहुत ही कम पैराग्राफ में इस नोट्स को हम तैयार किए हैं और आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बता दें कि जो ihaveadream नाम का जो चैप्टर है उसको जब आप ओपन कीजिएगा तो आप अपने बुक में देखेंगे बहुत सारे पैराग्राफ दिए गए हैं, बहुत सारे लाइंस के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश किया गया है। जो doctor Martin Luther King Jr जो हैं वो अपने सपनों के बारे में बहुत सारे लाइनों में, बहुत सारे पैराग्राफ के माध्यम से जो है ना बहुत सारे बातों को समझाने की कोशिश की है। बट सारे पैराग्राफ को हम वन बाई वन करके पढ़े हैं, प्रत्येक लाइन को हम वन बाई वन करके पढ़े हैं और तब जा कर के हम बहुत ही शॉर्ट नोट्स हम तैयार किए हैं जो आपको यहाँ पर वन बाई वन करके हम समझाएंगे। फिर जब आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो आप खुद से ही अपने आप में बहुत सारे क्वेश्चन करके आंसर देने की तैयारी कर लेंगे। और जब आप पूरे पैराग्राफ को पढ़ेंगे, ihaveadream नाम का जो चैप्टर है उसके सभी पैराग्राफ को जब आप पढ़ेंगे ना तो उसका निचोड़ जो निकल करके आएगा वो यहाँ से ही मैच करेगा। तो चलिए बिना देर किए हम लोग इसको देखते हैं। तो finally ihaveadream, if you talk about this Hindi then ihaveadream का मतलब होता है मेरा एक सपना। चलिए पैराग्राफ को देखते हैं और प्रत्येक पैराग्राफ को हम लोग हिंदी में वन बाई वन करके समझते हैं। यहाँ देखिए शुरू हो रहा है, देखिएगा।
Ihaveadream is a speech. Ihaveadream एक चैप्टर का नाम है जो यह एक स्पीच है। तो पहला बात तो यहीं पर क्लियर हो गया कि ihaveadream एक स्पीच है कि स्टोरी, तो सही जगह पर टिक मारिएगा, बोलिएगा कि यह एक स्पीच है। अब बात करते हैं कि ihaveadream एक स्पीच है, ये बात तो सही है, लेकिन किसके द्वारा दी गई है? तो given by Martin Luther King Jr. ये Martin Luther King Jr के द्वारा दी गई एक स्पीच है। अब ये स्पीच कहाँ पर दिए थे, ठीक है, तो on the stage of the Lincoln Memorial, यानी लिंकन मेमोरियल के स्टेज पर दिए थे। और ये स्टेज कहाँ था? तो वाशिंगटन डीसी में था, ठीक है ना। अब बताइए कि यहाँ पर कौन-कौन सी बातें क्लियर हो गई। ihaveadream एक स्पीच है, ये बातें क्लियर हो गई। ihaveadream के लेखक कौन है? तो Martin Luther King Jr हैं। या स्पीच देने वाले कौन हैं? तो Martin Luther King Jr. इतने सारे सवाल का जवाब मिल गया। अब बात आती है कि ihaveadream जो एक स्पीच है doctor Martin Luther King Jr के द्वारा तो दी गई थी, ये बात सही है, लेकिन कहाँ दी गई थी? तो आप कहेंगे कि on the stage of Lincoln Memorial. और ये लिंकन मेमोरियल स्टेज है कहाँ? तो वाशिंगटन डीसी में है, ठीक है। अब बात करते हैं कि वाशिंगटन डीसी में लिंकन मेमोरियल स्टेज है, ठीक है, जहाँ पर डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग एक स्पीच दिए थे। तो वो स्पीच कब दिए थे? तो ऑन अगस्त 1963, यानी 28 अगस्त 1963 को दिए थे। तो बहुत सारे क्वेश्चन का तो आंसर इतना ही पैराग्राफ में आपका हो गया। अब चलिए अब आगे देखते हैं। देखिए, अगर आप पूरा अपने ihaveadream नाम का जो चैप्टर है उसके पूरे पैराग्राफ को पढ़िएगा ना, तो जो मैं शॉर्ट नोट्स तैयार किया हूँ इससे पूरा मैच करेगा। चाहे आप कितना भी पैराग्राफ पढ़ लीजिए, प्रत्येक लाइन का हिंदी निकाल कर समझ लीजिए, बट मैं जो निचोड़ ये आपको समझा रहा हूँ ना, डायरेक्ट आपके दिमाग में घुसेगा। तो बिना देर के हम लोग आगे पढ़ते हैं और देखते हैं। देखिए, इन दिस स्पीच, इस भाषण में ही talks about his dream. देखिए, हर किसी का अपना सपना होता है, तो इस भाषण में doctor Martin Luther King ही के जगह पर क्या आप समझेंगे? Doctor Martin Luther King Jr, ठीक है ना। तो Martin Luther King Jr वो बात करते हैं किस चीज़ के बारे में? अपने सपनों के बारे में। जिस तरीके से हम लोग का भी अपना सपना होता है कि मैं अपने जीवन में कुछ बनूं, कुछ बड़ा करूं, ठीक है ना। या किसी किसी का सपना ऐसा भी होता है कि मेरा गांव, मेरा शहर, मेरा कस्बा, मेरा ज़िला, मेरा जो राज्य है या मेरा जो राष्ट्र है बहुत बढ़िया हो, बहुत ही विकसित हो, बहुत ही मजबूत हो। तो हम लोग क्या करते हैं, अपने सपनों को खुद किसी एक व्यक्ति या दूसरे व्यक्ति से ना बताते हुए बल्कि हम सारे व्यक्तियों को इकट्ठा करते हैं और इकट्ठा करके उस सभा में हम, हम लोग क्या करते हैं, अपने सपनों को बताते हैं कि हम चाहते हैं कि हमारा शहर ऐसा हो, हम चाहते हैं कि हमारा ज़िला ऐसा हो, हम चाहते हैं कि हमारा राज्य ऐसा हो। उसी तरीके से क्या है कि अमेरिका के निवासी डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग सारे लोगों को इकट्ठा करते हैं, ठीक है ना, और इकट्ठा करके उस सभा में एक स्पीच के माध्यम से अपने सपनों के बारे में बताते हैं और कहते हैं कि Alabama as a developed state, Alabama एक विकसित राज्य है और ये अलबामा अमेरिका का ही एक हिस्सा है, ठीक है ना, जो अलबामा एक विकसित राज्य है।
तो बिना देर के अब हम लोग आगे देखें। अब देखिए वो आगे क्या कह रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। ही टॉक्स अबाउट फ्रीडम, वो स्वतंत्रता के बारे में बात करते हैं। किस चीज़ से स्वतंत्रता? डिस्क्रिमिनेशन से। डिस्क्रिमिनेशन का हिंदी होता है भेदभाव। अब वो क्या चीज़ का भेदभाव चल रहा है? बिटवीन वाइट एंड ब्लैक। मतलब निगरो का सही अर्थ देखा जाए तो वाइट एंड ब्लैक का डिस्क्रिमिनेशन होता है, यानी कि निगरो का सही अर्थ काला और गोरा का भेदभाव से है, ठीक है ना। तो ही टॉक्स अबाउट फ्रीडम, वो स्वतंत्रता के बारे में बात करते हैं, ठीक है ना, कि डिस्क्रिमिनेशन से उनकी स्वतंत्रता मिले, ठीक है ना। जहाँ पर एक ऐसा स्टेट जहाँ पर काला और गोरा के बीच भेदभाव हो रहा है, जहाँ पर वो अपने अधिकार को अधिकार समझते हुए भी अपने अधिकार को इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, जहाँ पर काला और गोरा का भेदभाव चल रहा है, जहाँ पर उसको सही मानवाधिकार नहीं दिया जा रहा है, तो उस भेदभाव से स्वतंत्रता के बारे में doctor Martin Luther King Jr बात करते हैं, ठीक है। अब आगे देखिए क्या है। He says if America is to be a great nation, वो कहते हैं if America is to be a great nation, अगर अमेरिका को महान राष्ट्र बनना है, then Negroes problem can not be ignored, तो निग्रो के इस प्रॉब्लम को दरकिनार नहीं किया जा सकता है। कैन नॉट बी इग्नोर्ड का मतलब क्या हो सकता है? यानी इस चीज़ को, इस समस्या को दरकिनार नहीं किया जा सकता, इसको अलग नहीं किया जा सकता है, ठीक है ना। तो नीग्रोज प्रॉब्लम यानी निग्रो की समस्या को कैन नॉट बी इग्नोर्ड, यानी कि इसको दरकिनार नहीं किया जा सकता है। They have to be empowered, उन्हें शक्ति देना होगा एज ए सिटीजन, एक अच्छे नागरिकता के रूप में, ठीक है ना। तो एक अच्छे नागरिकता के रूप में उन्हें बलवान करना होगा, उन्हें शक्तिशाली बनाना होगा, उन्हें मानवाधिकार देना होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या है, द प्रैक्टिस ऑफ कास्ट। देखिए डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग अपने स्पीच को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि the practice of caste discrimination. देखिए अब यहाँ पर जाति का भी थोड़ा सा माने ऊंच नीच का भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, माने भेदभाव हो रहा है। काला गोरा के भेदभाव होने के साथ साथ वहाँ पर ऊंच नीच का भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, ठीक है ना, यानी वहाँ पर जातीयता भी की जा रही है। तो वो कहते हैं कि the practice of caste discrimination has to be abolished, यानी वहाँ पर जहाँ पर काला और गोरा का भेदभाव होने के साथ साथ और जो जाति ऊंच नीच का भी जो भेदभाव हो रहा है, इस चीज़ को भी ख़त्म करना होगा अमेरिका को, ठीक है ना। The nation must work for the welfare, इस राष्ट्र को कल्याण के लिए काम करना होगा ऑफ द निग्रो, यानी किसके कल्याण के लिए? निग्रो के कल्याण के लिए इस राष्ट्र को अवश्य काम करना होगा। Who is a native of America, जो निग्रो अमेरिका के निवासी हैं। बिना देर के हम लोग अगला पैराग्राफ को देखते हैं। अगला पैराग्राफ है ये लास्ट पैराग्राफ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। कहा जाता है ना कि अंत भला तो सब भला, मतलब अभी तक अगर आप हमारे इस शॉर्ट नोट्स के माध्यम से नहीं समझे होंगे कि आखिर इस चैप्टर का सारांश क्या है, तो इस अंतिम पैराग्राफ को समझ कर जाइए। मैं पूरे गारंटी के साथ कह रहा हूँ ना कि इस पूरे चैप्टर की बात आपको इसी पैराग्राफ के माध्यम से समझ में आ जाएगी। आई गारंटी यू कि 100% समझ में आएगा। अगर अभी तक 1% भी नहीं समझ में आया होगा ना, तो आई गारंटी यू कि 100% यहाँ से समझ में आ जाने वाला है। तो देखिए, the main idea of the speech is to protest. देखिए होता क्या है कि डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग लोगों के बीच स्पीच देते हैं और लोगों को मोटिवेट करते हैं, समझाते हैं और अपने सपनों के बारे में बताते हुए कहते हैं कि हम लोग एक प्रोटेस्ट करें, ठीक है ना। तो सीधी सी बात है कि इस स्पीच का मुख्य विचार क्या था, मुख्य मुद्दा क्या हो गया, प्रोटेस्ट करना हो गया। तो अपने स्पीच के माध्यम से लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं और समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि चलिए हम लोग प्रोटेस्ट करें, ठीक है ना, और फाइट करें। किससे? लोगों से नहीं, सरकार से। जो अमेरिका का जो गवर्नर है, जो गवर्नमेंट है, ठीक है ना, जो सरकार है, उससे हम लोग लड़ें, उसे प्रोटेस्ट करें, ठीक है ना, फाइट करें। किस चीज़ के लिए? अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन। क्या चीज़ के खिलाफ? भेदभाव के खिलाफ। मतलब जहाँ हमारे अमेरिका एक ऐसा राष्ट्र है, जहाँ पर एक, एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर काला और गोरा का भेदभाव चलता है, जहाँ पर जातीयता चलता है, तो वहाँ पर हम लोग चलें और वहाँ से ही प्रोटेस्ट करना शुरू करें, वहीं से ही फाइट करना शुरू करें, तब जाकर के ये बात सरकार तक पहुँचेगी और सरकार के कानों तक जब ये बात जाएगी तो उसे लगेगा कि हमें काला गोरा का भेदभाव पर रोक लगाना चाहिए, हमें जातीयता पर रोक लगाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर समझिए, यहाँ पर the main idea of the speech, यानी कि इस स्पीच का मुख्य विचार क्या था। जब लोगों को ये स्पीच दे रहे होते हैं तो उनका मुख्य विचार था प्रोटेस्ट करना और फाइट करना। किससे? सरकार से, ताकि उनको स्वतंत्रता मिल सके, उन्हें समानता का अधिकार मिल सके। किस चीज़ के खिलाफ उन्हें फाइट करना था, प्रोटेस्ट करना था? जहाँ पर भेदभाव रहता है, अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन। तो ये बात ध्यान में रखिएगा कि इस स्पीच का मुख्य विचार क्या था, प्रोटेस्ट करना और फाइट करना। किस चीज़ के खिलाफ? तो अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन, जहाँ पर भेदभाव हो रहा था, जहाँ पर जातीयता हो रही थी, जहाँ पर काला गोरा का भेदभाव चल रहा था, वहाँ उसके खिलाफ जाकर के प्रोटेस्ट करना था और फाइट करना था, ताकि उन्हें स्वतंत्रता मिल सके, उन्हें समानता का अधिकार मिल सके, ठीक है। जिस तरीके से हमारे इंडिया के अंदर मोहनदास करमचंद गांधी जब लोगों के बीच हो रहे अन्यायों को न्याय दिलाने के लिए अहिंसक आंदोलन करते थे, in the same way doctor Martin Luther King America के अंदर, अमेरिका के अंदर उनको अमेरिका का का गांधी भी कहा जाता था। क्यों गांधी कहा जाता था? क्योंकि जिस तरीके से इंडिया के अंदर मोहनदास करमचंद गांधी अहिंसक आंदोलन करते थे, अहिंसक प्रोटेस्ट करते थे, in the same way doctor Martin Luther King लोगों को इकट्ठा करके समझाते थे और कहते थे कि हमें किसी शस्त्र का इस्तेमाल नहीं करना है, किसी लाठी भाला का इस्तेमाल नहीं करना है, हमें उदंडई नहीं करना है, हमें प्रोटेस्ट के नाम पर किसी को क्षति नहीं पहुंचाना है, बस शांति वाला प्रोटेस्ट होना चाहिए, शांति वाला फाइट होना चाहिए और हमारी मांग सरकार तक तो खुद पहुंचेगी और इस मांग को सरकार जरूर पूरा करेगी। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये पैराग्राफ बहुत ही अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा, पूरा 100% कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, क्योंकि जो शॉर्ट नोट्स के माध्यम से हम आपको पूरा का पूरा समझाने का कोशिश किया, अंत में जो पैराग्राफ के माध्यम से जो समझाने का कोशिश किए हैं, आपको पूरा का पूरा इस कहानी का मेन मुद्दा, मेन सारांश, मेन कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। तो अगर समझ में आ गया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।